हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम उमैर है और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel student of bakers. आज मैं आपको eclair की बहुत ही अच्छी रेसिपी बताऊंगा। बनाने में भी बहुत आसान होगी और इसका टेस्ट भी बहुत ही अच्छा होगा। क्रीम पफ भी बोलते हैं इसे। तो चलें शुरू करते हैं। 250 ml water लेना है आपने, 250 ml, 100 ग्राम उसमें बटर डालना है, एक टीस्पून शुगर और एक टीस्पून सॉल्ट। ये चीज़ें ऐड करके इसको चूल्हे पे रख दें और बॉईल करें इसे। मीडियम मीडियम हीट पे रखें। दो से तीन मिनट लगेंगे, इस तरह बॉईल होना शुरू हो जाएगी। 240 ग्राम फ्लोर आपने इसमें ऐड कर देना है। चूल्हे का फ्लेम बंद कर लें और इसको मिक्स करें। फ्लोर को और पानी वगैरह को अच्छी तरह मिक्स करें इसे। इसका पेस्ट बन जाए जैसा आटा गूंदने के बाद होता है। इसको आप मिक्सर के साथ भी मिक्स कर सकते हैं, हाथ के साथ भी कर सकते हैं, लेकिन गर्म होता है क्योंकि इसलिए स्पून के साथ इसको अच्छी तरह मिक्स कर लें। फ्लोर को आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आपको eclair सॉफ्ट चाहिए तो फ्लोर 200 ग्राम डालें। अगर आपको क्रिस्पी चाहिए तो 240 ग्राम आपने फ्लोर ऐड कर लेना है। ये देखें अच्छी तरह मिक्स हो गया है। अभी इसको किसी दूसरे बर्तन में डालें। अगर आपके पास मिक्सर मशीन है तो आप मशीन में डायरेक्ट डाल के अंडे डालना शुरू कर दें। इसको अच्छी तरह मिक्स करने के बाद आपने एक अंडा डालना है और उसको मिक्स करना है। ये अंडा डाल दिया मैंने। इसमें टोटल चार अंडे डलते हैं। अगर आप फ्लोर कम डालेंगे तो अंडे भी कम ही डालेंगे। इसको एक अंडा मैंने डाला है, इसको अच्छी तरह मिक्स करना है। उसके बाद दूसरा अंडा ऐड करना है। अंडा, अंडे तब तक ऐड करने हैं जब तक ये पाइपिंग से निकलने के लिए रेडी ना हो जाए। ये दूसरा अंडा डाल दिया। इसी तरह तीन से चार अंडे इसमें डलेंगे। वेट पे डिपेंड करता है, अगर अंडा साइज़ में थोड़ा बड़ा हो तो कम डलते हैं। इस तरह का इसका जो मिक्सचर है वो हो जाएगा। अभी हम जब इसको पाइपिंग में डालेंगे तो वो इजीली पाइपिंग से निकल सकता है। अगर इससे ज़्यादा होगा तो भी ख़राब हो जाएगा, अगर कम हो तब वो पाइपिंग से निकलेगा नहीं।
मैंने इसमें चार अंडे ऐड किए हैं। अभी पाइपिंग ले लें, कोई भी नोज़ल उसके सामने उसके साथ लगा लें। आप सादा लगाना चाहते हैं सादा लगा लें, कोई भी आप शेप इससे निकाल सकते हैं। ये पाइपिंग मैंने मैंने डाल लिया है। अभी ट्रे लें कोई, उसके नीचे बटर या ऑयल लगा के उसके ऊपर बटर पेपर लगाना है ताकि बटर पेपर चिपक जाए। ऑयल के साथ भी ग्रीस कर सकते हैं ट्रे को। अगर बटर पेपर ना हो तो ट्रे को ऑयल के साथ ग्रीस करके उसमें फ्लोर डालें और वो फ्लोर वापस निकाल दें। जो थोड़ा थोड़ा लगा रह जाता है उसके ऊपर भी ये बन जाता है। इस तरह भी ये देखें, बैटर इस तरह, मिक्सचर इस तरह का होना चाहिए कि वो इजीली पाइपिंग से निकल जाए। अगर ये ज़्यादा सख्त होगा तो निकलेगा नहीं, और अगर ज़्यादा सॉफ्ट होगा तो सही बेक नहीं होगा और ट्रे में फैल जाएगा। इस तरह आपने निकाल लेने। उसके बाद पानी लें, ये जो इसके नोक ऐसे निकले हुए हैं आप इसको सेट कर लें जहाँ पे आप इसको बेक करना चाहते हैं। इधर उधर निकल जाते हैं अक्सर, तो इसको आप सेट कर लें, जिधर आप सेट करेंगे उधर से वैसे ही ये बेक होगा। इसको 160 के टेम्परेचर पे तकरीबन 20 से 25 मिनट लगते हैं, ये बेक हो जाता है। ये बेक हो चुका है। साइज़ इसका छोटा मैंने रखा है, आप चाहें तो गोल साइज़ या बड़ा छोटा इसे कर सकते हैं। इसमें मैंने स्टिक के ज़रिए थोड़े सुराख निकाल लिए हैं। आप इसे इसमें व्हिपिंग क्रीम फिल कर लें या फ्रेश कस्टर्ड जो इसकी क्रीम अपनी बनती है वो फिल कर लें। eclair बनाना बहुत ही इजी है। मैं eclair की जो क्रीम है उसकी भी रेसिपी इंशाल्लाह जल्द शेयर करूँगा। मेरे पास जो नोज़ल थी उसका साइज़ थोड़ा बड़ा था, आपने छोटा रखना है। ये चॉकलेट है, white chocolate, इसे मेल्ट किया है। ऊपर आप कोई भी चॉकलेट वगैरह या कोई भी गार्निश, जिस तरह आइसिंग शुगर ऊपर लगा लेते हैं, या ब्लैक चॉकलेट होती है, कुछ भी लगा सकते हैं आप। जब पाइपिंग में आपने पाइपिंग से निकालना है तो पाइपिंग का साइज़ थोड़ा छोटा रखें और उसको थोड़ा सा ऐसे लंबा निकालें तो दिखने में थोड़ा अच्छा लगेगा।